जब सीता निकलती हैं घर से बाहर तो तो सीधास जी ने कविता वली में जो छंद लिखा है उसमें एक शब्द लिखा है पुरते निकसी रगवीर बधू धर धीर दये डग में मगत धर से निकली तो अपने पैर रख दिये बाहर दो पैर लेकिन ये पैर कैसे हैं गोश्वामी जी लिखते हैं धर धीर धैर ये पूरवा क्योंकि उनको पता है कि जंगल सफारी नहीं है पास दिन की ये कोई अत्रा में निकलें दुन्या की बड़ी चुनों टिकलें निकलें सीता आपको सिखाती है कि धैरे के साथ निकलें इसने कहते हैं फूरते निकसीर भूबीर और धर दीर दये डग्मे मग ने तक formulas कर दीये अजल की भरिभाल कनी DOK vert Wiki पनी आगया पसीने आगए जल की भरिभाकनी जल की उटि सूखी हैं उनके होट शूग गए जलकी भरिभार कनी जलकी उटी सूखी गए मधुराधर गए फिर पूझती हैं चलनों अब केतिक पती से पूछती हैं कितना चलना है पिर पूझती हैं चलनों अब केतिक पर्न कुटी करी हों कित ज्रे पर्न कुटी करी हों कित ज्रे पर्न कुटी करी हों पिय की लखिया तुरसा पिय की और इतनी कोमल इतनी नाजुक मिधिला की राजकुमारी अयोध्या की महरानी मेरी वज़े से कष्ट में निकली है ये सोचकर असली पती क्या है असली पती वो है जो अपनी पत्नी के अपने साथ रहने वाले के सुख दुख को अपने अंदर महसूस करे और असली पत्नी भी व उनकी आखों से भी आसुआ राम की कहानी में एक व्यक्ति और है जिसका प्रदीक शास्त्रे वो रावना उत्तंतुल पुलस्तुमुनि नाती ता रावन घर दिया नबाती रावन महा विद्वान है आचार्य वनन से भाम्मन है और बड़े घर में पैदा हुआ है खांदान मे खांज लेकिन उसके साथ एक समस्या है उसमें काम है और एहंकार है उसका सब्से बड़ा दुश्मन है राम को अपने बल पर भरोसा है और अपने दल पर भरोसा है रावन को केवल अपने बल पर भरोसा है यानि कि ये लीडर की क्वालिटी होनी चाहिए कि लीडर को अपने बल और अपने दल दौनों पर भरोसा होना चाहिए दक्षिन में लिखी गई राम कथाओं में मेहर रिशी कंबन की राम कथा है इराव अवतारम। उसमें बहुत अद्बूत प्रसंग है जो वालभी की रामायर तो उसी रामायर में नहीं है। जब राम ने लंका विजय के लिए रामेश्वरम में शिवलिंग की स्थापना की आपको पता होगी 12 जोते लिंगों में है। वही रामेश्वरम जहां हमारी भारतिय व्यज्ञानिक चेतना का बड़ा रिशी एपीज अब्दुलकलाम कब्र में आराम फर्मा रहा है। वही उन्हें शिवलिंग की स्थापना की तो उन्होंने कहा कि आसपास कोई आचारे ढूंड के लाइए कोई पुजारी भाह्मा ढूंड के लाइए जो मेरा यग्य करा दे तो जामवंत ने कहा कि महुदय इस जंगल में समुद्र तठपर केवल पेड़ हैं वनवासी हैं हम में स इसे तो किसी को पता नहीं है तो उन्हेंने का आचारे ऐसा लाइए जो शैव और वैश्णव परंपरा हैं दौनों का सम्मिलन हो इसे दौनों चीजें आती हो तो जामवंत ने कहा कि ऐसा तो एक ही आदमी है पर वह हमारा शत्रू है पुलस्त मुनी का नाती है वैश्णव है और शिव का भक्त है दोनों परंपराओं का पोशक है और कर्म का अंडी है सब जानता है तो राम ने कहा कि एक बार जाके देखिए बात करके देखिए तो यह इरावंतारम में कथा आती है कितनी अच्छी है दुश्मन भी हो तो ऐसा हो सामने वाला भी हात में आख में प अ लwechsel कि जलो पादाने तो रावन जैसा आचार गयाया जांवन जब लंका पहुंचे रांग के कहने पर पर महर्शी कमन लखते हैं कि ये बात रावन को पता चली कि जामवंध आएं हैं जामवंध उनके पिता में के दोस्त रह चुके हैं तो उनको लगा कि मेरे भाबा के दोस्त है तो आदर करना चाहिए उसने राक्षतों से कहा कि मेरे महल तक का रास्ता बताने के लिए उन्हें कश्णाओ हर जगे राक्षस हाथ जोड़ कर खड़े हो जाए और जिदर की तरह विशारा कर दें उधर जामवंत चलें कता आती है कंब की रामायन में महरशी कंबन की कि जामवंत चुकि शरीड पाकार बड़ा था उनका तो उनको रास्ता दिखाते दिखाते रामण के पास तक ले गए उन्होंने रामण ने प्रणाम किया खड़े होकर पैड़ चुए और कहा कि मैं आपका स्वागत करता हूं र जामवंत बैड़ गए रामण ने पूछा कि आपका व्यजमान कौन है तो जामवंत ने कहा कि आयोध्या के राजकुमान भरादश्रत के पुत्र श्री राम मेरे जजमान है और वे एक यंग्य करना चाहते हैं भगवान शंकर के विग्रह को इस्थापित करके शिवलिंग क पूजा करना चाहते हैं अपने एक बड़े काम के लिए तो रामण ने पूछा क्या ये बड़ा काम लंका विजय तो नहीं है जामण ने कहा आचारे आप ठीक समझ रहे हैं ये लंका विजय का जग्य है तो क्या आप आचारे पत स्विकार करेंगे तामण भी प्रतिवाशाली था उसे पता था कि कौन यक्ति आया है मुझे आचारे बनाने के लिए इतना बड़ा आउसर मिला है उसने कहा कि मैं उनके प्रतिपालक हैं वे अपने दूद को बहुत अच्छी तरह रखते हैं और ऐसे मर्यादावादी यजमान का आचारे बना मुझे स्विकार है जाकर उनसे कह दीजिए कि मैं आऊंगे कि ए रावन जिसके घर में मा सिता सुरक्षित नहीं शील के साथ सुरक्षित नहीं यह रावन उस समय का शत्रूभी कैसा है राम का तो जामवंत ने पूछा कि क्या विवस्था करनी पड़ेगी, क्या-क्या सामान मगाने पड़ेंगे तो आचारे रावन ने कहा कि चुकि हमारा यजमान बनवासी है और अपने घर से बाहर है इसलिए शास्त्र की परंपरा है कि अगर यजमान का घर ना हो बाहर कहीं पूजा करानी पड़े तो सारी चीजों की तैयारी आचारे को स्वेम करनी होती है तो आप कह दीजिए अपने यजमान से कि वो केवल नहाध होके स्नान करके वरत के साथ ततपर रहे अब उसने अपने लोगों को बुलाया और कहा कि वही पूजा करानी के लिए जाना है ये सब सामान तयार करो इसके बाद रावन एक रथ लेकर मा सीता के पास गया और सीता से उसने कहा कि समुद्र पार तुम्हारे पती और मेरे यजमान राम ने लंका विजय के लिए एक यग्यस्त आयुजित किया है और मुझे उस यग्य के आचारे के रूप में बुलाया है अब चुकि जंगल में रहने वाले किसी भी यजमान की सारी विवस्ता करना आचारे का काम होता है इसलिए उसकी अरधांगिनी की विवस्ता करना ये भी मेरे जिम्मे है तो ये रत खड़ा हुआ है ये पुश्पक विमान है तुम इसमें बैठ जाओ लेकिन तुम ध्यान नकना वहाँ भी तुम मेरी ही सरक्षा में हो मेरी ही कैद में हो और मैं आचारे रावन तुम जे ये कहता हूँ कि तुम मेरे यजमान की अर्धांगनी के नाते अर्धी अजमान के नाते इस पर बैठ जाना कंबनराम कथा में प्रसंग आता है कि यह सुनकर देवी सीता ने रावन को आचारे कर प्रणाम किया जो आग्या आचारा और अगली बास करनी है और उनके प्रणाम करने पर उसी रावन ने देवी सीता को अखंड सवभाग वती भव का आशिरवाद दे ठांसनी रोचलाषा न हम इसका है ज फेसं कि पास आचारि पहुंचा बना कर पास आचारी कर रानी कि अचार अचारी टो दोस्त भायों में ने उठकर अचारे को प्रणाम करता हो। मैं लंका विजय के लिए एक यग्य कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि यहां कि शिवका बिग्रह स्ताफित हो ताकि देवा दिदेव महादेव मुझे आशीरवाद देवाद कि मैं लंका पर विजय परापता है यह लंकेश से कह रहें रावन, लेकिन आचारे रावन से कह रहे हैं, आचारे ने कहा कि मैं आपके यग्य को पूर्दर संपाधित परोंगा और एश्वर्महादेव चाहेंगे तो आपको उस यग्य का फल प्रापत कुछा, जहां रावन ने कहा रिए तो बताया कि हनुमान गए हैं शंकर का विग्रह लेने के लिए अब अनुमान गए हैं तो यह भी पता नहीं कि महादेव को डारेक्ट लाएंगे यह कोई शिविलिंग लेके आएंगे कि हनुमान की तश्चीन एक्सपर्टीज है यह उनने दवाई महाने बेज़ो तो मेडिक रामने अटिये की धर्म पत्नी वे कहा है उन्हें पुलाइए तो रामने कहा कि आचारे मेरी धर्म-पत्णी तो व्तस्थित नहीं है आपर तो एसीकोहई शास्तरीग विधियो जिसमें उनकी अनुपस्थिती में यह यग्य हो जाएगा तो रामन है यह संभव नहीं है के तो तीन प्रकार से इसकी अनुमती है, एक या तो आप विदूर हों, आपकी पत्नी नहीं हों, दूसरे आप विवाही तो आपका विवाहा नहीं हुआ हो, और तीसरे आपकी पत्नी ने आपको त्याग दिया हो, क्या तीनों इस्थितिया हैं, तो राम ने कहा तीनों इस्थि तो उनने कहा है कि जब कोई जजमान जंगल में हो और उसके पास यग्य को पूरा करने के समस्त साधन ना हो तो आचारी की जिम्मेदारी होती है कि वो यग्य के साधन उपस्तित कराए तो आप विभीशन को और अन्य अपने मित्रों को भेज दीजिए मेरे यान में अर्द ज जमान सीता बैठी हुई है उन्हें बुलाला ही है यहां यह इरा रामवतारम में जो कंबन के लार रखी उसमें प्रसंग है उसके बाद पूजन हुआ विदिवत पूजन हुआ मासीता ने अपने हाथ से ही वो शिवलिंग इस्थापित किया जो आज भी महां लंकेश्वर क शिवलिंग महाँ पर मौजूद है इसके बारे में कहते हैं कि जब रामिश्य।वरम ने कि जिर्ण अपना शिवलिंग उठा लाए रहा है और रामने का हड़ा लगाए लगने दो यह तो इसके रहा है रामने हडिग महाँं को महाराज में लेकर आया हूँ टो राम समझ का कि एने थोड़ा सा अपने बल पर एहंकार आ रहा है तो राम ने का इसे हटा लो और सुनते हैं कि पूरा हनुमान ने जोड लगाया वो शिवलिंग नहीं हटा इसलिए राम ने फिर वर्दान दिया कि तुमारा शिवलिंग में आ अपस्तित रहेगा ते राम शिवलिंग में उनके द्वारा शिवलिंग में उनके द्वारा शिवलिंग में एक शिवलिंग है जो हनुमान के द्वारा शिवलिंग के नाम से जाना जाता है कि हनुमान के द्वारा शिवलिंग में अपस्तित रहे भाइलनका के राजा आचारे को अपक्या दर्शनादेगे इसलिए मेरी दर्शना अपर रही रामसंकोच में बड़ गए राम ने कहा कि दक्षना रही तो आप बता दीजे ताकि मैं वेदिवत तयारी रखो अभी में देने योग्य बनुपाऊं आपको तो क्या रामार ने द झाल झाल